मंच पर उपस्ते तो जिनके बुलाने पर हम और आप सब यहाँ पर मौदूद हैं बंगाल की सबसे बड़ी नेता यहाँ की मुख्यमंत्री आदने मम्ता जी मंच पर उपस्ते सभी दलों के हमारे सभी वरिष नेता यहाँ पर उपस्ते बड़ी संक्या में आदनी बुज़र्ग माताएं बेहने नौजबान साथी पतकार साथियों मैं सबसे पहले आदनी मम्ता दीदी जी को धनिवार और बधाई दूँगा कि इस एतिहासिक कारकम को करने का फैसल किया मैं देख रहा हूँ यहां से लेकर के आखरी जगह तक जहां तक नज़र जा रही है लोगों के सरी सर दिखाई दे रहे हैं कुछ और दूसरी चीज़ नज़र नहीं आ रही है जहां मंच पे इतने लोग बैठे हों जिनोंने लगातार वो बात कई हैं लगातार वो बातें बताई हैं कि आज हमारे और आपके अधिकारों को खत्रा है मैं बंगाल की धर्ती को नमन करता हूं वैसे तो बंगाल मुझे आने का कई बार मौका मिला है लेकिन आज जो मौका मिला है उसका उद्देस ही दूसरा है और मैं यह कह सकता हूं जो बात बंगाल से चलेगी वो देश में दिखाई देगी यह तो अच्छा हुआ अरदनी दीदी जी का मैं धन्यवाद दूँगा कि बारा तारीक को सपा बसपा और हमारे सहयोगी दनों का गड़बंदन हो गया लोग सोचते ते गड़बंदन नहीं होगा बारा तारीक को गड़बंदन हुआ देश में खुशी की लहर दोड़ गई और आज की जो रैली है इसका संदेश जब देश में जाएगा देश की जनता भी फैसा लेने के लिए तयार हो जाएगी अभी अभी साल नया आया है हमने आपने नजाने कितनों को बढ़ाई दी होगी नये साल की अभी जब तारीक बदली नया साल आया हमने आपने समने खुशी मनाई एक दूसरे को बढ़ाई दी सोचो कभी ये बदलाब आया और देश में नया प्रधान मंद्री आ जाए तो कितनी खुशी होगी हमें और आपको मिल करके वो लोग कहते हैं कि इतने लोग हैं इनके पास इतने मुख्मन प्रधान मंद्री के दाबेदार हैं कभी कभी हमें चड़ाने के लिए ये भी कहते हैं इनके पास दूले बहुत हैं कौन बनेगा हम तो कहते हैं अगर हमारे पास दूले जादा हैं जो जनता ते करेगी वही बनेगा और पहले भी बना है फिर एक बार नया प्रधान मंद्री बनेगा हम पे तो इतने हैं, हम आप से पूस्ते हैं, जो फेल हो गए, जिनोंने देश को निरास कर दिया, जिनोंने जनता को धोका दिया, जिनोंने छल किया, जिनोंने सजिश की सडेंद किया, समाज में नफरत फैलाई उसके अलावा अगर कोई दूसरा नाम भाती जनता पाड़ी पर हो तो वो बता दें कि आप पर दूसरा नाम कौन सा है इस नाम ने निराश कर दिया है देश को और फिर ये तो अभी कम दलों का गड़बनन है अभी तो जादे दलों का गड़बनन नहीं है हमने तो आप से सीखा है आपने गड़बनन करके सरकार मनाई तो हम लोगों ने भी ये देश की खुबसूरती को एक मंच पे ला करके एक खुबसूरत गुलदस्ता बनाने का खाम किया है अभी तो हम पे बहुत गुंजाइश है आप पे चालिस गड़बनन है चालिस गड़बनन के साथ साथ जैसे जैसे चुनाओ करीब आ रहा है आप और लोगों से भी गड़बनन कर रहे हो सीवी आई से, एडी से लेकिन हम तमने मिलकर के जनता से गड़बनन कर लिया है और लोगतंत में जो जनता ते करती है वही फैसला होता है इसलिए मैं आप सबसे आज के दिन एतिहास एक दिन आप से अपील करने आया हूँ कि उत्तप देश और पूरे देश ने मन बनाया है अभी हमसे पहले तमिल्लाडू के नेता बोल ले थे सोचो तमिल्लाडू में खाता नहीं खुलेगा बीजे बीका और सपा पसपा रेल्डी और हमारे सहयोगी तल मिल गए उस दिन से भाजपा मैं बैठक हो रही है बैठक के बाद बैठक हो रही और वो सोचने के आखिरकार उत्तपदेश में एक सीट कैसे जीती जाए अभी बंगार बिहार जारखन अगर तमिल लाडू जीरो कर सकता है बीजेपी को तो हमारी आपकी जिम्मेदारी भी है भाती जंता पार्टी का खाता नहीं खुले और फिर हर बात पे निरास किया जो बोलते थे कि सबका साथ सबका विकास होगा उन्होंने समाज में जहर गोलने का काम किया मैं अपने नौजमानों से कहना चाहता हूँ हम लोग उन्हें बहुत काम किया लेकिन बीजेपी के लोग काम पर बोट नहीं मांगते मुना जाने क्या साजिश करेंगे सड़यन करेंगे आपके साथी को तोड़ लेंगे और उससे जाकर के संदेज देने का काम करेंगे इसे मेरी अपील है आपसे कि इनकी साजिश में नफस करकर के देश को बचाने का काम करना और अपनी पार्टी को मजبूत करकर एक-एक संसर जिता करके फ्यिदने का काम करना मैं एक बार फिर आधर ही ममता जी को बधाई दूँगा तमाम नेताओं को बधाई दूँगा के देश को बचाने के लिए लोगतन को बचाने के लिए और जो संविधाने के संस्था हैं उनको बचाने के लिए जो काम किया है उसके लिए मैं बढ़ाई देता हूँ और इस एतिहासी करकम जिसमें लाख और लाख लोग दिखाई दे रहे हैं शायद आखरी वाले को हम दिखाई भी नहीं दे रहोंगे लेकिन उसके बावजूद भी उसका जो तो सा कम नहीं हो रहा है और इस कारकम सफल बनाने के काम किया मैं बढ़ाई देता हूँ मैं धन्यवाद देता हूँ मैं तो भायका तारा अखिलिस को कहेंगे कि आप लोग यूपी से जिरो बना दो भी यवी को बंगाल से आम लोग जिरो कर देंगे हम यह असा संदे सकती हूँ कि आवी मैं अर्भीन केजरिवाल जी हमारा दिल्ली का चिप मिनिस्टर हमारा दोस्त है आपका लीडर है अर्भीन जी को बोलने के लिए रिक्वेस्ट करने चाहूंगी झाल